जाएं दोस्तों, चारली केडमी से मैं जीतू फोजी आज अपने बच्चों से बहुत सारी बाते करूँगा मैं क्योंकि जिस तरीके से हमारे बच्चे तयारी कर रहे हैं इंडिया के किसी भी जगे पे कोई भी बच्चा अगर तयारी कर रहा हैं उसमें आपके मेहनत में किसी भी तरीके से कोई कमी पेसी नहीं होता है अभी आपके सामने देखें कि अगनीवीर की भरती चल रही है 11,000 बच्चे दोडाएं हैं और उसमें सस्रिप 300 बच्चे पास कियें और उस 300 में से लगवग 210 बच्चो को मेडिकल अनफिट कर दिया है तो मैं फाइनली अपने बच्चो से यह बोलना चाहता हूँ हमेशा मैं अपने यूटूब चैनल पे अपनी अकैडमी के भी बच्चो को बोलता हूँ कि आप लोग जैसे आर्मी में फाइट करना चाहते हैं, आर्मी में भरती देखना चाहते हूँ वो अच्छी बात है लेकिन अगर आप आर्मी के physical के साथ साथ अगर आप return पे भी पूरा focus करें तो आपके सामने सिरिफ एक आर्मी बिकल्प नहीं रह जाएगा क्योंकि अगर वहाँ पे फैल होकर के भरती ना होने से और बेरोजगार और बेजदार बगजाने से बढ़िया है कि अगर आप उसी समय में क्योंकि मौर्णिंग में तीन घंटे प्रैक्टिस करने के बाद आप लोगों के पास और कोई बिकल्प ने होता हिदर उदर टाइम खराब कर देते हैं लेकिन अगर आपका मौर्णिंग के 5-8 बजे के बाद अगर रिटन का भी अगर आप बैचिस को अगर सीरियसली ले तो आपके पास दिल्ली पुलीस, यूपी पुलीस, हर्याना पुलीस, बिहार पुलीस, SSE GD में, CISF, BSF, CRPF ये सारी नोक्रियों का बिकल्प आप लोग के इलाबा किसी और चीज की प्रैक्टिस नहीं थी, आप सिंगल कहीं ग्राउन में प्रैक्टिस कर रहे थे, X, Y, Z, जो भी स्क्यूज थे, आपके पास पैसे नहीं थे, क्या नहीं था, वो कोई मतलब और कोई माइने नहीं रखता, अगर आपको गौर्वर्मेंट जॉब लेना है, तो आप इस रिशो के एकोडिंग आप देख लिजे कि आपका मेनत होने के बाब जूद भी आप भरती में असफ़ल हो जाएंगे, तो इसलिए मैं अपने सभी बच्चों से एक रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप लोग अपना जी जान सिरिफ एक सिंगल फीजिकल पर नहीं करना, आपको रिटन, आपको medical documentation सब चीज के उपर ध्यान रखना है, ठीक है, मैं यही आप लोगों को बताना चाहता था कि मेरे बच्चे जो भी एक one-sided physical के उपर भागे जा रहे हैं, वो लोग अपना रिटन और अपने medical और documents के उपर भी ध्यान दें, ठीक है बच्चों और बाकी मैं भगवान से प्रे करूँआ कि जो भी बच्चे medical में अभी थोड़ा सा फसे हुएं, उन बच्चों का medical के लिए रहो और जिन बच्चों का physical बचा हुआ है, वो बच्चे physical में अपना qualify करें, और जिन बच्चों का physical और medical दोनों हो गया है, वो अपना अच्छा से बढ़िया तरीके से रेटन की तैयारी करें, मेरी academy में भी रेटन की तैयारी, power batch में चलना सुरू हो चुका है, मैं पिछले test ले रहा तो मैं उसका वीडियो भी पीछे मैंने आपको दिया है, तो उस सब चीजों में भी आप देख सकते हैं, और मैं हमेशा आप लोगों के भरती के लिए आप लोगों के जितनी भी doubts उसको मैं clear करता रहूँगा और आपके साथ रहूँगा, जैहीं